Hello everyone, I am Dharmendra, trainer of AiHouse India. आज हम AiHouse Software में डोर को कस्टमाइज कैसे करते हैं, आज हम सिस्टम कैबिनेट के ऑप्शन से हम जानेंगे। तो अब हम चलते हैं सीधे AiHouse के इंटरफेस में। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे, हमने एक रूम को क्रिएट किया हुआ है और यहीं पे हम ड्रॉ करेंगे। तो फिर हम आते हैं कस्टमाइज में और सीधे आते हैं सिस्टम कैबिनेट में। तो यहाँ से हम एक यूनिवर्सल कैबिनेट को सीधे ड्रैग करते हैं और इसकी जो विड्थ है, विड्थ को हम ट्वेल्व हंड्रेड रखते हैं और इसके हाइट या डेप्थ अपने अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं। हम हाइट को ट्वेंटी वन हंड्रेड रखते हैं और फिर इसके बाद इसकी जो डिस्टेंस है थोड़ा वॉल से हम इसको मिडिल में रखते हैं और फिर प्रोफाइल को जनरेट करना हम शुरू करते हैं। तो हम टू थाउजेंड वॉल से डिस्टेंस पे रख लिए हैं और फिर इसके बाद हम इसे बी प्रेस करेंगे सिलेक्ट करके और हम बोर्ड सेक्शन मोड में आएंगे और फिर टॉप और बेस का और लेफ़्ट और राइट का सिलेक्ट करेंगे। फिर राइट क्लिक करेंगे और जनरेट स्विमिंग डोर में आ जाएंगे और यहाँ से स्विमिंग डोर जनरेट कर देंगे और फिर सीधा आएंगे डिवाइड में। तो डिवाइड करने के बाद जैसा कि आप देख रहे होंगे, जितने आप नंबर्स यहाँ पे टाइप करेंगे उतने आप डिवाइड कर सकते हैं डोर को। और यहाँ हमने टाइप कर लिया था दो, तो दो पैनल्स हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है और वो प्रेस करके आप स्विमिंग को चेक कर सकते हैं। फिर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ से आ जाएंगे सीधे इसके एडिट पॉइंट में। एडिट पॉइंट में आने के बाद यहाँ से फिर यहाँ पहली लेयर को हम यहाँ से डिलीट कर लेंगे और फिर सीधे आएंगे ड्रॉ में। और इसके हम जो आप देख रहे होंगे पॉपअप में, इसके प्रोफाइल पूरा यहाँ पे लाइव शो होगा जैसे हम यहाँ पे ड्रॉ में जनरेट करेंगे। तो अब हम सीधे आएंगे ड्रॉ में और ड्रॉ में हम एक जो हमने पैनल्स क्रिएट किए थे सेम प्रोफाइल को हम यहाँ से क्रिएट करेंगे और यहाँ से हम 50 एम एम हम यहाँ से क्रॉप करेंगे वो प्रोफाइल कस्टमाइज करने के लिए। और इसकी हाइट हमारी रहेगी 800 और 800 करने के बाद अब हम जहाँ से लाइन को स्टार्ट किए थे वहाँ पे हम ज्वाइन कर देंगे, छोड़ देंगे। और फिर कॉर्नर पे 4 नंबर है वहाँ से टाइप करेंगे और सीधे आउटर फिलेट हम कर देंगे। और फिर इसके रेडियस देख रहे होंगे 100 है और इसे हम 50 एम एम रेडियस पे रख देंगे और यहाँ से हम फिर सेव कर देंगे। तो ये प्रोफाइल हमने जैसे भी क्रिएट किया है सेम प्रोफाइल आपको यहाँ पे देखने को मिल सकती है। और फिर इसके बाद हम इसके कलर्स या मटेरियल्स को हम चेंज करेंगे। तो यहाँ पे हम सीधे क्लिक करेंगे और मटेरियल्स में आएंगे और मटेरियल लाइब्रेरी में आ करके यहाँ से आप बहुत सारे टाइप्स के आपको वुड से रिलेटेड मटेरियल्स मिलेंगे। यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। या फ़िल्टर का हमने जैसे यूज़ किया है, फ़िल्टर को यूज़ कर करके स्लेट ग्रे हमने कलर्स को लिया है मटेरियल्स को, और इसी मटेरियल्स को हम हर एक में क्रिएट करेंगे। तो फिर से हम फ़िल्टर में आते हैं और ब्राउन में आते हैं, स्लेट ग्रे लेते हैं, चूज़ कर देते हैं।
तो जैसा कि आप देख रहे होंगे, या फिर सीधे मैच प्रॉपर्टी कर सकते हैं या फिर राइट क्लिक करके ले सकते हैं, जैसे हमने किया अभी ऑल मटेरियल में आकर के। तो सभी मटेरियल स्लेट ग्रे में कन्वर्ट हो चुके हैं और वो प्रेस करके आप हर एक वार्डरोब को या किचन कैबिनेट को सभी को वो प्रेस करके स्विमिंग करा सकते हैं कैबिनेट्स को भी। और फिर हम इसे क्लिक करके एच प्रेस कर देंगे, हाइड कर देंगे। फिर हम राइट क्लिक करेंगे या सीधा जी प्रेस कर सकते हैं, तो एड फंक्शन जी में आएंगे और इसके अंदर हम कुछ कैबिनेट्स को अंदर हम रैक्स को इंस्टॉल करेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे होंगे, हम यहाँ से नेचुरल प्लेट एक हमने क्रिएट किया हुआ है जो सीधे वर्टिकल में है। और फिर इसके बाद इसके बीच में कुछ हमने सेल्फ को ड्रैग किया हुआ है। तो इसी तरह अपने अकॉर्डिंग आप डिज़ाइंस के अपने हिसाब से अपना प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं। तो हम कुछ एक बेसिक डिज़ाइंस क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे, और फिर इसमें स्मार्ट डेकोरेशन के थ्रू कुछ हम यहाँ से कंपोनेंट रखेंगे। और क्लिक करने के बाद जैसे कि हाइट यहाँ से शो होती है, एलिवेशन यहाँ से आप वो भी रख सकते हैं। तो फिर इसके बाद हम क्लिक करके यहाँ से हम डिवाइड कर लेते हैं। हम चार नंबर में से सेल्फ को डिवाइड कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली ये चार नंबर में डिवाइड हो जाएगी। और इसे हम राइट क्लिक करेंगे तो इसे हम टू नंबर्स में डिवाइड करते हैं, तो ये टू नंबर्स में डिवाइड हो गई। और सेम मटेरियल्स को हम इसके ऊपर देना चाहते हैं तो राइट क्लिक करेंगे, मटेरियल में आएंगे, हम आएंगे क्रश मटेरियल्स में, फिर स्लेट ग्रे करेंगे और सभी पे एक ही मटेरियल फिल हो जाएगा। और फिर हम आते हैं डेकोरेशन में, मॉडर्न में आते हैं और ओके कर देंगे। और फिर जैसा कि आप देख रहे होंगे, फिर ये ऑटोमेटिक सभी डेकोरेट हो जाएगा यहाँ पे, जैसा कि आप देख रहे होंगे। अब फिर इसके बाद अब हम आते हैं डिस्प्ले में, स्कीम ऑब्जेक्ट में आते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे जो यहाँ पे हाइड होगा वो हाइड के फंक्शंस में यहाँ पे आ जाएगा और सीधा हम इसे अनहाइड कर देंगे तो ये सीधा डिस्प्ले पे आपको शो होने लगेगा। और डिस्प्ले में आएंगे तो यहाँ पे ये शो हो रहा है कि कितने आपके इसमें डिजाइंस में दिए हुए हैं जो आपको शो हो रहा है, डिस्प्ले हो रहा है। तो सेम तरह से आप ड्रॉ, ड्रॉर को कस्टमाइज कर सकते हैं। Thank you for watching.